फ्रेंड्स, मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे लिखकर भेजा था कि उसके पति ही उसकी मेंटल हेल्थ ख़राब करते हैं। सो फ्रेंड्स, कुछ लोगों के साथ सच में ऐसा होता है, वाइफ्स को यूजुअली शिकायत होती है कि उनके जो हस्बैंड्स हैं उनकी केयर नहीं करते, उनके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं और उन्हीं की वजह से उनकी मेंटल हेल्थ ख़राब होती है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ध्यान से सुनिएगा और देखिएगा, हो सकता है आपको अपनी छोटे छोटे क्वेश्चंस के बहुत ही अच्छे आंसर्स मिल जाएँ। पहली चीज़ जो मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आज का जो सिनेरियो चल रहा है वो इतना ज़्यादा हैक्टिक और बिजी चल रहा है कि पूछिए मत। यहाँ पर बात मैं आपके पति देव की कर रही हूँ कि वो कोई भी काम कर रहे हैं, कोई भी व्यवसाय कर रहे हैं या किसी ऑफिस में जा रहे हैं, तो आज की डेट में कहीं पे खुद को सर्वाइव कर पाना, टिके रह पाना और कमाना बहुत मुश्किल होता है। और उनके लिए भी वो जहाँ पर जा रहे हैं चीज़ों को पूरे तरीके से हैंडल करना आसान नहीं होता है। कई बार आपके जो पति देव हैं उनके साथ भी हो सकता है कि ऐसी दिक्कतें चल रही हों कि वो जिस नौकरी को कर रहे हैं उससे वो खुश नहीं है, उसमें जो तनख्वाह मिल रही है उससे वो खुश नहीं है और उसके बावजूद उनको वहाँ पर नौकरी करनी पड़ रही है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से जब माहौल में कोई भी होता है सो अपने आप में ना खुश नहीं होता है, उसको नौकरी करने जाना भी पड़ रहा है, घर भी वापस आना पड़ रहा है और घर पे सबसे मुस्कुराना भी पड़ रहा है या घर के भी बाकी चीज़ें देखनी पड़ रही हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे में क्या होता है कि अगले का जो नेचर होता है वो चिड़चिड़ा हो जाता है या खुद में बहुत ही पॉजिटिव या हेल्दी नहीं रहता है। पहली चीज़ जो मैं यहाँ आपको हिंट देना चाह रही हूँ। अब आप इससे ये मत समझ लीजिएगा कि मैम आपका वीडियो देखने बैठे और आपने तो पतिदेव का ही सपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि मैं सपोर्ट कर रही हूँ या मैं अगेंस्ट में हूँ, but yes this is a reality कि आज की डेट में लोग उतने खुश नहीं हो पा रहे हैं और बाहर पे इतने सारे चैलेंजेस हैं, यानी कि आसपास के लोग भी जो होते हैं ना फ्रेंड्स, वो कहीं ना कहीं टांग खिंचाई में लगे रहते हैं या सपोर्ट तो छोड़िए विनाश कर सकते हैं, वो विनाश करते हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे सिनेरियोज में आपके पतिदेव रह रहे होते हैं। सो घर आकर अगर वो आपसे मुस्कुरा नहीं रहे हैं, सो फ्रेंड्स उसको उतना बॉदर मत करिए। घर आकर अगर वो आपकी तारीफ नहीं कर रहे हैं उसको भी उतना बॉदर मत करिए। बट येस, आपको क्या करना है कि जब वो आपसे बात करना चाहें आप आराम से बात करिए। अगर थोड़ा बहुत बात ऊपर नीचे हो भी गई है तो थोड़ा सा टॉलरेट कर लीजिए। बट अब जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है कि कुछ पतिदेव ऐसे भी होते हैं जिनकी आदत पड़ जाती है बात बात पर टॉन्ट करने की कि तुम तो कुछ करती नहीं हो, तुम तो ऐसी हो या तुम वैसी हो। सो फ्रेंड्स, ऐसे जो आदतों वाले पतिदेव होते हैं उनको थोड़ा सा सुधारना जरूरी होता है, यानी कि उनको ये भी बताना पड़ता है कि भाई तुम सर्वगुण संपन्न नहीं हो, तुम में भी कितनी खामियां हैं, लेकिन मैं नहीं बोलती। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात क्या आती है कि अगर वो कोई टॉन्ट कर रहे हैं, सरकाज मार रहे हैं, कटाक्ष कर रहे हैं, तो उनको इतना बुरा नहीं लगता और ना वो फील कर रहा होता है कि तब तो दिया जा रहा होता है। जब मामला इंटेक का होता है, यानी कि उनको किसी चीज़ में कुछ बोला जा रहा होता है, तब बड़ी जल्दी चुभ जाती है। सो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि सारे बाण एक साथ नहीं मार देने हैं, ब्लास्ट हो जाएगा। हाँ, जितना लेकिन अगला बर्दाश्त कर सकता है एक दो पॉइंट आपको जरूर मारने हैं और उनकी खामियों में मारने हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब तक आईना ना दिखाया जाए ना, अगले को समझ में कुछ भी नहीं आता है। अब फ्रेंड्स तीसरे पॉइंट में आइए। कई बार क्या होता है कि आप लोगों की खुद की प्रॉब्लम होती है कि आप हर समय जी हजूरी करते रहते हो, आप हर समय मुंह देखते रहते हो, मेरी तारीफ करो, मेरी तारीफ करो, अरे मेरी तारीफ करो। अरे भैया आप क्या खुद में मूर्ख हैं या कूप मंडूप हैं? आपको खुद से खुद को आईने में निहारना नहीं आता? आपने खाना अच्छा बनाया तो आपको नहीं पता है कि अच्छा है, और अगले का जब आप ये ऐसा एटीट्यूड देख रहे हो तो क्यों तारीफ की उम्मीद करो? फ्रेंड्स लीव it, और ना ही अगले को बॉदर करिए, और अगले को बॉदर करना तो छोड़ दीजिए, अपनी जो मेंटल हेल्थ है उसको खराब बिल्कुल मत करिए, क्योंकि यहाँ पर अगले का दोष नहीं है, यहाँ पर स्वयं दोष आपका है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड मुझे तो टाइम ही नहीं देते। यहाँ पर भी मैं ये कहूँगी कि अगर आपके हस्बैंड बिजी रहते हैं सो कहीं ना कहीं खुद भी आपको अपने आप को बिजी रखना है, यानी कि जिस तरीके से उनका टाइम नहीं निकल रहा है उनको भी आपसे बात करने के लिए आपके टाइम से आपका टाइम निकालना पड़े। सो फ्रेंड्स, जब तक आप खुद को इम्पोर्टेंट फील नहीं कराएंगे या खुद में भी नहीं फील करेंगे तब तक भी अगलों को समझ में नहीं आता है। एंड the moment आप देखिएगा कि आपने अपने आप को इम्पोर्टेंट फील करा दिया और आपके हस्बैंड भी कह रहे हैं अरे यार तुमसे तो बात करने का ही टाइम नहीं मिलता, तुम तो इतनी बिजी रहती हो। सो फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं जब ये सेंटेंस सुनेंगी ना, सो आपको अपने आप ही आपकी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं आप अपनी पीठ भी थपथपा लेंगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, अपनी मेंटल हेल्थ को सही रखना है। सो सिर्फ एक चीज़ आपसे कहूँगी कि अपना कंपैरिजन, अपनी फैमिली का कंपैरिजन, अपने हस्बैंड का कंपैरिजन, बच्चों का कंपैरिजन किसी से ना करें, क्योंकि आप अपने आप में नायाब हैं। जो भी चीज़ें आपकी इन सारी चीज़ों में कमतर अच्छी जो भी है उसकी जिम्मेदारी स्वयं लें कि कैसे अच्छा करना है। जब हम दूसरों से कंपैरिजन करते हैं, तुलना करते हैं, तब फ्रेंड्स हमें दुख ज़्यादा लगता है। हम ये नहीं देखते कि दूसरे की परिस्थिति अलग है, दूसरे की सारी चीज़ें अलग हैं। आप अपनी चीज़ों को क्यों नहीं सुंदर बनाने की कोशिश करते हैं? सो फ्रेंड्स, जिस दिन तुलना करना बंद कर देंगे और अपनी चीज़ों में खुद को ब्लेस्ड मानना शुरू कर देंगे कि आप कितने खुशनसीब हैं, आपके पास कितनी सारी चीज़ें भगवान ने दी हैं। फ्रेंड्स बिलीव मी, किसी और को आपको समझाना नहीं पड़ेगा, आप अपने आप में ही सुकून फील करेंगे। Last but not the least, हमें क्या होता है कि हमें हमेशा दूसरों से आशाएं ज़्यादा होती हैं, यानी कि हम किसी को कुछ भी कर देते हैं तो हमें लगता है कि बदले में हमें क्यों नहीं कुछ मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, ये जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं ना, उनको थोड़ा सा कम कर दीजिए। आपका जो फ़र्ज़ है, आपकी जो ड्यूटीज़ हैं, आप जितना कर सकते हैं उतना करिए और उसके बाद किसी से एक्सपेक्टेशंस मत रखिए। अब आप कहेंगे कि एक्सपेक्टेशंस नहीं रखेंगे तो, तो हम भगवान ही हो जाएंगे। नहीं भाई, भगवान बनने की ज़रूरत नहीं है। बट ये जो ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है ना कि कोई तारीफ़ करे, हमें संभाले, मेरे आंसू पोछे, फिर अपने कंधे पे सर रखने दें, अरे भाई हर एक का नेचर होता है और अगला नहीं कर रहा है ना फ्रेंड्स, खुद से अपना सर मजबूत करिए, सर को सीधा रखिए और खुद से खुद को संभाल लीजिए। जब अगला आपकी मजबूती इस तरीके से देखेगा ना, सो वाकई अगला भी आपका कायल हो जाएगा और जो छोटी छोटी बातों में आप लोगों की अनबन हो रही है ना, वो भी सही हो जाएगी। सो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स, आपके हस्बैंड की जो अनटोल्ड या बिना कही हुई उनकी जो मेंटल हेल्थ खराब हो रही है, आप कहीं ना कहीं उसको भी सही कर पाएंगी। The same way आप खुद को भी खुश रख पाएंगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और ऐसे ही लाइफ लेसन जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So thanks a lot for giving me this much time.